नमस्कार, स्वागत है आपका India ki Baat में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और Urmilesh, और आज तीन मुद्दे जो आपके सामने आने वाले हैं। चंद्रयान 3 में भारत की अपार सफलता, मगर गोदी मीडिया का ध्यान सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर। मुद्दा नंबर दो जो हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं, शिक्षा पर और मीडिया पर किस तरह से भारतीय जनता पार्टी का कब्जा संपूर्ण हो गया है। और मुद्दा नंबर तीन, CAG रिपोर्ट्स, CVC रिपोर्ट्स में मोदी सरकार में भ्रष्टाचार पर सवाल उठ रहे हैं। भाजपा की राज्य सरकारों पर भ्रष्टाचार को लेकर सवाल है, मगर निशाना सिर्फ विपक्ष पर, छापे सिर्फ Jharkhand पर या Chhattisgarh पर। क्या यह जायज है? इन तमाम मुद्दों की चर्चा होगी, मगर शुरुआत हम करना चाहेंगे चंद्रयान 3 के साथ। भारत के लिए गर्व का लम्हा, मगर आपको याद होगा जैसे ही लैंडिंग होने वाली थी उस वक्त अचानक स्क्रीन्स पर, आधे स्क्रीन्स पर प्रधानमंत्री मोदी आ जाते हैं और आधे स्क्रीन्स पर जो है, अ, विक्रम की बात होती है। और फिर तमाम जो न्यूज चैनल्स होते हैं, हमारे वैज्ञानिक कहीं पीछे चले जाते हैं और सारा फोकस प्रधानमंत्री पर होता है। क्या यह जायज है? और क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत हम करना चाहेंगे Urmilesh जी के साथ।
अभिसार, मैं समझता हूँ कि अगर मोदी जी उस तरह न आते तो मुझे अचरज होता। वो आए, ये मोदी जी की अपनी शैली है। अब आप उसको कुछ भी कह लीजिए, पूरा देश जैसे चाहे वैसे कहे, जो उनके भक्त हैं वो खुश हैं, जो उनके आलोचक हैं उसकी आलोचना कर रहे हैं, ये असलियत है।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, एक बात बहुत साफ है कि जो प्रधानमंत्री आपदा में अवसर देखते हैं वो उपलब्धि में अवसर ना देखें, ऐसा कैसे हो सकता है? तो यह तो होना ही था। और दूसरी तरफ विक्रम और वैताल का रिश्ता तो बहुत पुराना है, तो जैसे ही विक्रम आया बैताल को तो आना ही था। तो वो सारी देश ने देखा, दुनिया ने देखा, और जिस तरह से उन्होंने उस मौके पर भी चुनावी भाषण दिया वह तो अपने आप में अभूतपूर्व है। अभिसार, अभिसार क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि भाजपा के चुनाव प्रचार में मीडिया लग गया और मीडिया की जो शर्मनाक कवरेज के कई पहलू सामने उभर कर आए कि उसमें पाकिस्तान का, चीन का जिक्र कर रहे थे। यह हमारा लम्हा है, यह हमारे वैज्ञानिकों का लम्हा है। सिर्फ चंद टीआरपीस के लिए आप पाकिस्तान और चाइना को जो है उसका जिक्र कर रहे हैं कि वहाँ जल गए, ये हो गया, पाकिस्तान में मोदी जी की लोकप्रियता बढ़ गई है। ये सब क्या हो रहा है?
खैर, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। आ, मैं अपने दर्शकों को न्यूज चैनल्स ने किस तरह का कवरेज किया, चार मिसाल दूँगा। वैसे तो मेरे पास करीब तीस मिसाल हैं ऐसी अलग-अलग चैनल्स की, मगर ये देखिए, चंद्रयान 3 पर जनता की राय सुनकर मोदी जी खुश हो जाएँगे। मोदी जी खुश नहीं हो जाएँगे, चैनल्स जो हैं वो मोदी जी को खुश करने की कोशिश कर रहे हैं। फिर चंद्रयान 3 की लैंडिंग से ठीक पहले मोदी की फैन हुई पाकिस्तान की जनता। अब सोचिए साहब, अगर इस तरह से यह कहा जाता कि राहुल की फैन हुई पाकिस्तान की जनता, उन्हें तो देशद्रोही बता दिया जाता। चंद्रयान से भेजी नई तस्वीर, हिले पाकिस्तान, चीन, अमेरिका। चंद्रयान की सफल लैंडिंग, भावुक हुए प्रधानमंत्री मोदी। यानी कि सारा फोकस, सारा जो कवरेज का फोकस या प्रधानमंत्री या हमारा जो गौरवान्वित करने वाला लम्हा, इससे इससे पता चल रहा है कि हमारी सोच, इस देश की सोच पाकिस्तान चाइना से कहीं ऊपर है। ये जो ऑब्सेशन रहा है Urmilesh जी, ये मैंने पाकिस्तान की मीडिया में देखा है, पाकिस्तान की जनता में देखा है कि हर घटना के लिए वो लोग इंडिया को याद करते हैं। हम उस रसातल में, उस लेवल पे जा रहे हैं अब।
देखिए, ये आ, मैं समझता हूँ कि अपने देश के जो टीवी चैनल्स हैं उसमें इस तरह का जो ट्रिवलाइज करने की जो टेंडेंसी है, प्रवृत्ति है, सस्तापन, सतहीपन, ये बहुत पहले से है और ऐसे हर मुद्दे पर वो बहुत प्रमुखता से उभरता है। देखिए, ये वाकई बहुत महत्वपूर्ण लम्हा था, जैसा स्वयं आप कह रहे हैं। ये हमारे वैज्ञानिकों की बहुत मेहनत, शानदार रिसर्च, क्योंकि ये चंद्रयान बहुत कम पैसे में भेजा गया है।
हम्म।
इस पर खर्च जो है चीन और रूस के मुकाबले उन लोगों ने जिस तरह से भेजा था चंद्रमा पर अपना यान, उसके मुकाबले बहुत कम पैसे में भारतीय वैज्ञानिकों ने ये खर्चा।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है एक ऐसे मुल्क के लिए जो विकासशील है, जो डेवलपिंग कंट्री है, और ये बताता है कि हम अनेक क्षेत्रों में चाहे जितने पिछड़े हों, लेकिन दिमाग में, ऊर्जा में, अन्वेषण में अगर हमको सचमुच बजट उस तरह से मिले हमारे वैज्ञानिकों को, हमारे थियोरिटिशियंस को, तो हम बहुत अच्छा कर सकते हैं।
हम्म।
और ये दिखाई भी पड़ता है कि दुनिया के अनेक मुल्कों में जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वहाँ इंडियन साइंटिस्ट कैसे जाकर बेहतरीन काम कर रहे हैं, क्योंकि उनको बजट मिलता है। और ये जो ISRO नाम की जो संस्था है, जो जाहिर है नेहरू काल में स्थापित की गई और जिसने कमाल किया है इतने कम दिनों में, और उसमें जाहिर है विक्रम साराभाई का बहुत बड़ा योगदान था, जो पूरा खानदान बहुत ही प्रतिभाशाली लोगों से भरा हुआ है उनका।
हम्म। हम्म।
और चंद्रयान हमें नहीं भूलना चाहिए कि चंद्रयान वन जो था वो यूपीए के दौर में,
जी।
2008 में
जी हाँ, चंद्रमा पर
और उस समय का कवरेज, उस समय का कवरेज
उस वक्त हमने ऐसा जलवा नहीं देखा था जिसमें
ऐसा जलवा नहीं था।
देखिए। जी।
प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह पर ध्यान था। भाषा मैं आपसे पूछना चाहता हूं, हाँ हाँ बहुत जल्दी, हाँ।
तो नहीं नहीं, एक लाइन मैं अपनी कंप्लीट कर लूं कि चंद्रयान उतरा था, उसके बाद दूसरा क्रैश किया, वो नहीं हो पाया।
हम्म।
तीसरा बहुत शानदार लैंडिंग है।
हम्म।
जो टेलीविज़न चैनल अपने देश का है या मीडिया जिसकी आप चर्चा कर रहे हैं, वो दरअसल
ठीक है ठीक है।
जी।
हाँ।
इस महान घड़ी को समझ नहीं पा रहा है, इसको भी, इसका भी राजनीतिकरण कर रहा है,
हाँ। हाँ। ठीक है, मैं भाषा आपसे पूछना चाहता हूँ, जब आपने देखा था वो लम्हे आखिरी तीस चालीस सेकंड, अचानक प्रधानमंत्री आधे स्क्रीन्स पर और आधे स्क्रीन्स पर उसका जो एक एक रिक्रिएट किया गया मॉडल दिखाया जा रहा था, है ना?
जी। जो धीरे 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 नीचे आ रहा है, जी।
और मेरे ख्याल से आप समझ रहे थे कि भाई इस पूरे लम्हे का एक ही मकसद है कि इसका इस्तेमाल जो है भाजपा के चुनावी प्रचार में होगा, ये समझ में
राजनीति।
जी।
आ रहा था। मगर बावजूद इसके मैं जानता हूँ, मैंने जब वो लम्हा देखा ना, मेरे मेरी आँखें नम थी। वो खासकर जब मैंने अपने वैज्ञानिकों को ताली बजाते हुए देखा, उनके उत्साह को देखा, वो लोग किस कदर टेंशन में थे।
जी।
मगर फिर शाम को आपने जब प्राइम टाइम में उस उसको देखा, जिसकी मैंने अभी अभी मिसाल पेश की, कि मतलब
क्योंकि देखिए अभी सर एक बात बिल्कुल तय थी कि इसके लिए सारी की सारी तैयारी उन्होंने यही की थी और मुझे बहुत दुख इस बात का हुआ कि कम से कम कुछ शोज तो वो कर सकते थे चंद्रयान की यात्रा के बारे में बताने के लिए, क्योंकि इससे पहले तमाम जो टीवी एंकर्स थे वो चाँद की सरफेस पे पहुँच के एंकरिंग कर रहे थे, लेकिन इस समय जब असली में जरूरत थी बताने की कि ये विज्ञान की जीत है, वैज्ञानिकों की जीत है, साइंटिफिक टेम्परामेंट की जीत है और दशकों की मेहनत अभिसार एक आप क्रोनोलॉजी तो दिखाते, लेकिन दरअसल दिक्कत ये थी कि प्रधानमंत्री जी ने जो एक चुनावी भाषण दिया जोहान्सबर्ग से इस ऐतिहासिक मौके पर, उस चुनावी भाषण को आगे बढ़ाने का काम तमाम मीडिया करने लगा और वो सरासर भूल गए कि उन वैज्ञानिकों से बात होनी चाहिए, उन वैज्ञानिकों का टर्म आना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने सिर्फ जिक्र किया टीवी चैनल्स का जो दिखा रहे थे, आज के अखबार आप उठा के देखिए, चाँद पीछे है, आगे मोदी जी का शक्ल है।
हम्म हम्म। नहीं, कौन सा अखबार है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं?
नवभारत टाइम्स का मैं जिक्र कर रही हूं।
अच्छा अच्छा।
सारे, सिर्फ अगर आप आज की तारीख में हिंदू को आप छोड़ दीजिए तो सारे अखबार, सारे अखबार वैज्ञानिक का, वैज्ञानिक उसके नीचे आ रहे हैं।
हाँ।
ये मुझे लगता है कि एक शर्मनाक पल इसलिए है क्योंकि दरअसल हम विज्ञान की अवहेलना कर रहे हैं।
हम्म
उसको जो कायदे का सम्मान मिलना चाहिए, उस टीम का जो सम्मान होना चाहिए, वो करके यहाँ पर आप बता रहे हैं कि इससे पहले कभी नहीं हुआ। अरे भाई, आप ये तो बताइए कि चंद्रयान पहला जो गया था वो क्या था? विक्रम साराभाई कौन थे?
हम्म। हालाँकि उनकी उनकी बेटी से तो भारतीय जनता पार्टी को बहुत एलर्जी है, मल्लिका साराभाई से।
इनके बारे में तो जी हाँ, मल्लिका मल्लिका साराभाई से तो बहुत दिक्कत है। तो ये दिक्कत ये है कि आप एक नरेशन बिल्डअप करते हैं, आप यहाँ पर भी कोशिश कर रहे हैं कि सिर्फ अभी भारत का उदय हुआ है।
हम्म ठीक है।
नहीं भाई, भारत का उदय अभी नहीं हुआ है।
हम्म
भारत ने ये काम बहुत साल पहले शुरू किया और एक वैज्ञानिक सोच के तहत शुरू किया, जिसका नतीजा ये है पेड़ अभी नहीं आया है।
हम्म बिल्कुल। Urmilesh जी, मेरे ख्याल से जब अंतरिक्ष में रूस ने अपना परचम लहराया था या चंद्रमा पर नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने पहला कदम रखा था, उस वक्त से जुड़ी डॉक्यूमेंट्रीज हम देखते हैं, उस वक्त से जुड़ी कई फिल्में हम देखते हैं।
आप जानते हैं उस वक्त कौन राष्ट्रपति था?
<laughs> किसी को याद किसी को याद भी नहीं है।
कहीं उसका ज़िक्र नहीं आता है, कोई याद भी नहीं है, ठीक है, कोई उसका ज़िक्र नहीं करता कि अमेरिका कौन राष्ट्रपति का, रूस का कौन राष्ट्रपति था।
लोग यूरी गैगरिन को जानते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि यूरी नील आर्मस्ट्रांग, लेकिन कोई नहीं जानता कि उस समय कौन था।
हाँ, नील आर्मस्ट्रांग को जानते हैं। हाँ, नहीं, और एक और चीज आपको याद होगा, क्योंकि मैं स्कूल में था उस वक्त, और जब राकेश शर्मा पहले अंतरिक्ष यात्री भारत की तरफ से हुए, तब इंदिरा गांधी ने चलिए उनका इंटरव्यू लिया था, और डिजर्व भी करता है भाई, राकेश शर्मा का इंटरव्यू जो है वो इंदिरा गांधी को ही लेना चाहिए था, मगर उस वक्त भी फोकस इंदिरा गांधी नहीं थी।
नहीं, और उल्टी बात ही, प्रधानमंत्री बात कर रहे हैं वहाँ पर, यहाँ पर तो प्रधानमंत्री ही बोल रहे हैं ना।
हाँ। हाँ। हाँ।
अब देखिए, ये बड़ी अजीब और गरीब बात नहीं लगी कि जो जीत है, जीत के जश्न में अगर प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि आओ मेरे वैज्ञानिकों, आप संबोधित करो देश को, बताओ कि इसके पीछे क्या कहानी है, तो एक तर्क बनता, एक विकास क्रम सामने आता।
हाँ। हम्म।
यहाँ तो इस मौके पर भी मोदी जी ने चुनावी भाषण जोहान्सबर्ग से दे डाला। ये कौन सोच सकता था?
हाँ।
इंदिरा गांधी तो ये नहीं कर सकती थी।
हम्म हम्म। मगर ये भविष्य के लिए नजीर बन गई है तमाम सरकारों को। ये सरकार अगर गई कभी तो ये आने वाली सरकार भी ऐसा करेंगी, और इसका क्या वैज्ञानिक टेम्परामेंट को चोट नहीं पहुंचेगी अगर हमारे वैज्ञानिक पीछे चले आएँगे? आपको याद है जब पिछली बार हमें झटका लगा था तो ISRO प्रमुख को कैसे उन्होंने गले लगा लिया था? ये बहुत जिस कहते हैं आर्टिफिशियल लगता है कभी-कभी।
देखिए, मोदी जी की अपनी स्टाइल है और मैं समझता हूँ कि आ, बाद के दिनों में भी अगर यही ट्रेंड रहा हमारे देश की राजनीति में तो वो बरकरार रहेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म हम्म
लेकिन अगर पॉलिटिकल कल्चर के स्तर पर चेंज आया तो जैसे साउथ इंडिया में है, साउथ के नेता आमतौर पे ऐसे नहीं हैं।
हम्म हम्म
और आप देखिए कि जो वैज्ञानिक हमारे थे वो सब साउथ के थे ज़्यादातर ज़्यादातर, क्योंकि लोग वहाँ काम करने में यकीन करते हैं।
हम्म। नहीं, और यही नहीं, मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, हमारी जो हॉकी टीम ने परचम लहराया इंटरनेशनली, विमेंस हॉकी टीम ने, उन्हें मजबूती देने में उड़ीसा का एक अहम किरदार है।
जी। या कभी बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं लेते, बिल्कुल वो बहुत ही इस मामले में बहुत ही सज्जन किस्म का और बहुत ही आई मीन पीसफुल ढंग से अपनी चीज़ों को पेश करना, अपने को ज़्यादा इम्पोज ना करना।
नवीन पटनायक कब कितना क्रेडिट लेते दिखाई देते हैं? हम्म हम्म
देखिए, बहुत सारे लोगों की आदत होती है कि इवन टेलीविज़न के लोगों को भी देख लीजिए, दूसरे और महकमों के भी लोगों को देख लीजिए, इम्पोज करते हैं अपने को।
हम्म हम्म
लेकिन मेरा ये मानना है कि एक अच्छा लीडर वो होता है, एक अच्छी लीडरशिप क्वालिटी वो है कि आप इम्पोज मत कीजिए, आप लोगों को फ्लोरिश करने दीजिए, लोगों को डेवलप होने दीजिए।
हम्म।
अरे Urmilesh जी, आप कहाँ की बातें कर रहे हैं?
ये काम,
ये तो
एक सेकेंड, एक तो
हाँ, हाँ।
2023-24 में लग ही नहीं रहा है, लग रहा है बीते जमाने की बातें हो रही हैं।
हाँ हाँ नहीं, लेकिन लेकिन इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये ये चाहे
अभी तो मोदी काल है,
अमृतकाल, कल वैसे अमृतकाल का भी जिक्र कर दिया।
अमृतकाल, अमृतकाल का जिक्र हुआ।
हाँ, चाहे Congress का हो नेता, चाहे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो, वो मैं मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ।
हाँ जी। हम्म
ये जो इम्पोज करने की जो कल्चर है ना, वो नॉर्थ में ज़्यादा है।
हम्म हम्म।
साउथ के नेता अभी भी बहुत ही विनम्र हैं। आप देखिए वो किस तरह से रहते हैं, किस तरह से पेश आते हैं।
नहीं, मुझे ऐसा लगता है, मुझे ऐसा लगता है कि जब जब देश में व्यक्ति विशेष का महिमा मंडन होगा, जब तक राजनीति का केंद्र एक व्यक्ति, उसका करिश्मा होगा, मेरे मुझे मुझे लगता है ऐसी ही चीजें होती रहेंगी।
जी, तो राजनीति का केंद्रीकरण अब तो हो रहा है, अब तो व्यक्ति व्यक्तिकरण हो रहा है,
हाँ हाँ।
लेकिन मजेदार है
हम्म
केंद्रीकरण ही नहीं।
अभिसार, चंद्रयान से लेकर ट्रेन, सब में झंडी वही दिखाते हैं।
हम्म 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 हम्म।
ये अपने आप में बहुत दिलचस्प परिघटना है कि हर चीज में जो अवसर है वो मोदी जी के रहता है और हम उन्हें सुनने के लिए क्या कहा जाए।
चलिए। हम्म हाँ ठीक। तो देखिए, जो पहला मुद्दा था जिसका मैंने आपके सामने जिक्र किया, उसका नाता मीडिया की कवरेज को लेकर था। अब जो दूसरा मुद्दा मैं आपके सामने लेकर आया हूं, क्योंकि बीते जो एक हफ्ता है मीडिया जगत से जुड़ी कई खबरें सामने उभर कर आई। दैनिक जागरण अपने पहले पन्ने पर खबर छापता है कि भारत ने एक बार फिर सर्जिकल स्ट्राइक की, इंडियन आर्मी को सामने आना पड़ा, झूठी खबर है मगर प्रोपेगेंडा चल गया। फिर हमने देखा देश का एक बहुत ही लोकप्रिय न्यूज चैनल जहां केंद्रीय मंत्री Smriti Irani पत्रकार को जलील करते हैं, उसके जेल के इतिहास की याद दिलाते हैं, पत्रकार मिमियाने लगता है और अगले दिन प्राइम टाइम में जब वो आता है तो वो सत्ता को कोई संदेश नहीं देता है, वो ये बताता है कि मोमोज खाने के क्या नुकसान होते हैं। और यही नहीं दोस्तों, आप ये देख रहे हैं अशोका यूनिवर्सिटी में भी, जहां एक प्रोफेसर ने, उसकी सिर्फ यह गलती थी कि उसने कहा था कि 2019 में BJP चुनावी धांधली कर कर जीती थी। अब उस मुद्दे को लेकर उनका इस्तीफा ले लिया गया, अब वहां पर आईबी पहुंच गई। तो आप देख सकते हैं, चाहे शिक्षा हो, और इसमें ऑफकोर्स अनअकैडमी का भी की भी मिसाल है, चाहे शिक्षा हो, मीडिया हो, जो शिकंजा भाजपा का वो दिखाई देता है। भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
एक बात बिल्कुल साफ दिखाई दे रही है कि तर्क और विवेक से बहुत ज्यादा एलर्जी है मोदी सरकार को, और साथ ही साथ अगर विरोध में स्वर है तो उसे कुचलने के लिए वो एक छोटी सी यूनिवर्सिटी में आईबी अधिकारियों तक को भेज देती है, और वहीं मीडिया जो लगातार तुरही बजाता है, साथ में कदम ताल करता है, उसका एक सवाल सरकार को रौद्र रूप में पेश कर देता है। यह पूरा लोकतंत्र का घटनाक्रम है जो हमारे सामने है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि यह एक कायर मीडिया है। एक केंद्रीय मंत्री इस तरह से पत्रकार को जलील करता है। हालांकि वो जलील करने का पूरा अधिकार है, क्योंकि उस पत्रकार को हमने देखा था हिडन कैमरे में कथित तौर पर वसूली करते हुए, फिर उन्होंने जेल यात्रा भी की थी, तो कुछ गलत नहीं कहा। मगर मंत्री से सवाल सिर्फ टमाटर के दामों को लेकर था, और फिर देखिए उनका तरीका। और Smriti Irani का इतिहास रहा है, दैनिक भास्कर के एक स्ट्रिंगर को उन्होंने नौकरी से निकलवा दिया था, सिर्फ एक सवाल जिसमें वो कटघरे में भी नहीं रख रहा था। यानी कि मीडिया कायर है और सत्ता ऐसी जो सवालों का जवाब नहीं देना चाहती। क्या इस खबर का पंच, Urmilesh जी बताइए।
देखिए, टीवीपुरम के जो लोग हैं अगर वो इस तरह का कोई अनकंफर्टेबल सवाल पूछते हैं मंत्री से, और इस तरह का अनकंफर्टेबल सवाल पूछना हर पत्रकार का अधिकार है, लेकिन सरकार में जो बैठे लोग हैं उनको नागवार गुजरता है, क्योंकि आदत खराब उनकी हो गई है ऐसे सवालों को न झेलने की। और बहुत साधारण सवाल था, लेकिन उनका इस तरह से बिगड़ जाना, ये मुझे कोई अचरज इस पर नहीं होता है, क्योंकि आदत बन गई है लोगों को हटाने की, लोगों को निकालने की, और वो जो पत्रकार था वो तो लगातार उनके साथ रहा है, तो ऐसे में कोई आश्चर्य नहीं है।
भाषा, बहुत दिलचस्प बात यह थी कि जब एक मंत्री जलील करता है एक पत्रकार को, और वो पत्रकार सो कॉल्ड वरिष्ठ पत्रकार था उस चैनल का, फिर वो अगले दिन आता है और वो स्ट्रीट वेंडर्स के खिलाफ मोर्चा खोल देता है।
जी।
दिस इज his comeback, हाँ, कि मोमोज खाने के क्या नुकसान है। मग, हाँ हाँ, वो नहीं, हाँ, स्ट्रीट वेंडर्स के खिलाफ आंदोलन।
मुझे लगा था कि कम से कम महँगाई का जिक्र तो करेंगे वो।
मैं यहाँ पर यह देख रहा हूँ Smriti Irani के ये तेवर हर तरफ दिखाई देते हैं, दैनिक भास्कर के स्ट्रिंगर के साथ जो किया, मगर ये जो बीमारी है ये भारतीय जनता पार्टी के नेताओं में लगातार दिख रही है।
जी।
आपको याद है उत्तर प्रदेश, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में एक स्ट्रिंगर एक मंत्री महोदया से सवाल पूछ रहा था, उसे इन्होंने गिरफ्तार करवा लिया।
जी जी।
ना वो बदतमीजी कर रहा था, ना उसने अटैक किया था। तो ये तो सोच बन गई है कि चलिए मोदी जी से सवाल मत कीजिए, मगर उनके जो छुटभैया मंत्री हैं उनसे भी आप सवाल नहीं कर सकते।
और अभी एक और नहीं नहीं, देखिए आप गलत बोलते हैं, छुटभैया मंत्री नहीं कहिए आप, उनके पास बहुत स्पेशल मंत्रालय हैं जिन पे हम अलग अलग से चर्चा करते हैं और बहुत अहम है।
हम्म हम्म
और इस बार तो CAG ने भी काफी मेहरबानी की है, जो रिपोर्ट आई है कि कितना कितना भ्रष्टाचार हुआ, हाँ, तो वो अलग है।
हम्म उसकी हम चर्चा तीसरे मुद्दे में करेंगे। हाँ।
तो बहुत अहम मंत्री हैं Smriti Irani जी, Rahul Gandhi वाला भी पोर्टफोलियो उनके पास है।
हम्म
मैं ये दूसरी बात कहना चाह रही हूँ इसमें कि देखिए जो पूरा का पूरा माहौल बना दिया गया है, यही मंत्री एक जगह पहुंचती हैं, एबीपी का एक पत्रकार उनसे सवाल पूछता है और वो खुलकर कहती हैं कि आप तो गांधी परिवार के लिए काम करते हैं।
हम्म हम्म
तो दरअसल ये जो पूरा का पूरा माहौल बना हुआ है वो माहौल इस तरह से है कि आपको विरोध में एक स्वर सुनने की आदत ही नहीं रह गई सत्ता को, जो हम लगातार कह रहे हैं कि सत्ता को अब अब बताइए अन अकेडमी वाला, अन अकेडमी वाला सवाल।
हम्म नहीं नहीं, एक एक और चीज, एक और चीज, भाषा भाषा। नहीं नहीं, वो वो मैं वो अलग से करूँगा।
जी जी
देखिए Smriti Irani का फ्रस्ट्रेशन देखिए, नौ साल से आप सत्ता में हैं, ताकत आपके हाथ में है, आप चीजों को इन्फ्लुएंस करती हैं, पत्रकारों को, फिर भी फ्रस्ट्रेशन देखिए, सिली सोल्स के लेकर आप सवालों का जवाब नहीं देती हैं, जो आप लगातार संसद में खड़े होकर गलत बयानी करती हैं, कायदे से झूठ बोलना चाहिए मुझे, उस पर आप जवाब नहीं देती हैं।
जी जी।
हाँ, महिला अधिकारों पर आप कुछ नहीं कहती हैं, हाँ, मणिपुर में कुछ नहीं कहती हैं,
मणिपुर पे कुछ नहीं कहती, मणिपुर पे कुछ नहीं कहती हैं आप। महिला अधिकार, महिला और बाल विकास आपके पास है,
और एक काल्पनिक चित्र बताती हैं मीडिया का कि साहब मीडिया तो हमारे पीछे खड़ा है। ये क्या क्या
मीडिया तो हमारे पीछे खड़ा है।
नहीं, मुझे लगता है कि देखिए ये पूरा ऊपर से लेकर नीचे तक आया है।
विक्टिमहुड कॉम्प्लेक्स है? हम्म
देखिए उनके प्रिय नेता हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी।
हम्म।
तो जब मोदी जी संसद के भीतर खड़े होकर और बाहर खड़े होकर कहते हैं कि दो किलो गालियाँ पड़ती हैं और मैं अकेला हूँ, सब पे भारी हूँ, तो वही नीचे तक आया हुआ है, वही नीचे तक आया हुआ है।
नहीं, वही अंदाजे है हर एक में। बिल्कुल।
और इस क्रम में जिस तरह से डिसेंट, यानी एक साधारण सा सवाल, महँगाई बहुत साधारण सा सवाल है जो पूछा गया उनसे, उसका जवाब दूसरे ढंग से वो दे सकती थी।
हम्म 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 हम्म
लेकिन मैं यहाँ ये कहना चाहूँगी कि आप देखिए अनअकैडमी वाला मामला हो, अशोका यूनिवर्सिटी, सिंपल सा एक रिसर्च है मोदी जी, वहाँ आईबी ऑफिसर्स भेजने की जरूरत नहीं, साधारण सा रिसर्च है।
हम्म हम्म हम्म
2019 का चुनाव आप जीत चुके, उसके मैनिपुलेशंस के बारे में उन्होंने कहा है, जो हर एक को अधिकार है कि आपका चर्चा करें, विचार करें, किताबें लोग लिखते हैं, लेकिन वहाँ पर।
हम्म। मतलब देखिए कितनी अजीबोगरीब बात है यहाँ Urmilesh जी कि अशोका यूनिवर्सिटी ने प्रोफेसर सब्यसाची का इस्तीफा ले लिया। उन्होंने कुछ गैर कानूनी नहीं किया था, ये उनकी सोच थी, इस्तीफा ले लिया, फिर भी वहाँ आईबी पहुँच जाती है। मतलब इससे पता चलता है कि ये गवर्नमेंट की सोच, ये सोच कैसी है जिसमें एक असुरक्षा दिखाई देती है, एक किस्म का पैरानोया दिखाई देता है और जो हर जगह परिलक्षित होता है।
और एक चीज जोड़ दूँ कि सोशल मीडिया में कैंपेन अशोका यूनिवर्सिटी के खिलाफ चलाया जाता है,
ठीक है, हाँ बिल्कुल।
देखिए, असल में हमारे यहाँ क्या है कि जो मौजूदा जो हमारे शासक हैं, उनको ये लगता है कि जनता के बीच में वो अपनी, अपना सिक्का जमा चुके हैं। जो असहमति के स्वर उठ रहे हैं समाज में, चाहे वो एकेडमिशियंस की तरफ से हो, वैज्ञानिकों की तरफ से हो, जर्नलिस्टों की तरफ से हो, अगर कुछ बचे हैं तो तो ये बिल्कुल असहनीय उनके लिए है।
हम्म हम्म
तो सब्यसाची साहब की जो रिसर्च आई, बाई चांस हमने उसको पढ़ा है, जो उनकी जो रिसर्च है, और मैं आपको बताऊँ कि एक जर्नलिस्ट के तौर पे मेरा ये मानना है कि उन्होंने कुछ भी उसमें क्रांति नहीं की है, कुछ भी मोदी जी के विरुद्ध या आ, सरकार के विरुद्ध कुछ ऐसा, बहुत ही प्रामाणिक ढंग से कुछ ठोस तथ्यों के साथ उन्होंने अपनी बात रखी है।
हम्म हम्म हम्म
और उनके सीनियर्स भी ये मानते हैं कि वो प्रतिभाशाली ढंग से लिखा गया एक आलेख है, एक रिसर्च पेपर है,
हम्म
रिसर्च पेपर है।
हम्म
और उसको, उस पर तो कोई चर्चा ही नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि ईपीडब्ल्यू जैसा जो जर्नल है या देश के और जो बड़े-बड़े जर्नल हैं वो इस तरह का लेख कभी-कभी छापते रहे हैं पहले भी, Congress रिजिम के दौरान भी।
हम्म हम्म हम्म
तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि सब्यसाची के उस लेख के आधार पर, उस रिसर्च पे, पेपर के आधार पर ये कार्रवाई होनी चाहिए थी जिस तरह की हुई।
बिल्कुल ठीक है।
मैं इससे जुड़ी एक और बात कहना चाहता हूं और कंक्लूड करता हूं उसके बाद कि असल में तनिक सी बात पर जिस तरह से तुनुक जाते हैं लोग, हमारी सत्ता में बैठे हुए लोग, जिनका नाम आप लोग ले रहे हैं, मैं नाम नहीं लेता आमतौर पे ऐसे लोगों का, ये कोई नेहरू गांधी या सरदार पटेल नहीं है जिनकी नाम लिया जाए, अंबेडकर नहीं है, ये बहुत ही साधारण लोग हैं जो ऑल ऑफ सडन बगैर किसी पॉलिटिकल प्रैक्टिस के बहुत बड़े नेता बन गए, मंत्री बन गए।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
वो बने रहें, मुझे उससे कोई फिक्र नहीं है और कोई कोई गुरेज नहीं है, सबको पद पाने का अधिकार है। लेकिन जिस तरह से ये मंत्री महोदय या मंत्री महोदया जो लोग आजकल कहते हैं कि हमारे खिलाफ बयान क्यों आया, अरे भाई ये बयान देना या अखबार में खबर छापना ये अधिकार है हमारा, ये लोकतांत्रिक अधिकार है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन चूंकि आप संविधान ही मिटाना चाहते हैं तो इसका ये मतलब है कि आप यही चाहते
ठीक है। ठीक है। हम्म। बिल्कुल। भाषा अखबार में छपी खबर का जिक्र यहां पर किया अभी अभी Urmilesh जी ने, और दैनिक जागरण की खबर आती है कि India ने एक और सर्जिकल स्ट्राइक किया। आ, क्योंकि मैं दैनिक जागरण पढ़ता नहीं हूं, मेरे ख्याल से इंडियन आर्मी ने बहुत कड़ा रिबटल किया कि कोई सर्जिकल स्ट्राइक नहीं हुई। मगर देखिए प्रोपेगेंडा किस लेवल पे काम करता है। अब जाहिर सी बात है आर्मी ने तो साफ कहा हमारी तरफ से सोर्स नहीं है इस खबर का, तो भाजपा की तरफ से सोर्स रहा होगा, और भाजपा ने अगर इससे सोर्स किया है तो उनका चुनावी काम हो गया। और इससे पता चलता है कि दैनिक जागरण जैसे अखबार किस कदर उनकी सेवा में लगे हैं। और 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 आखिरी चीज, यही नहीं, दैनिक जागरण को किस तरह से सरकारी विज्ञापनों के जरिए मदद मिल रही है, इस पे अच्छी खासी पड़ताल हुई है।
और देखिए,
तो अगर हम दोनों चीजों को जोड़ के देखें तो बिल्कुल सही और वाजिब है।
और मैं इसमें तीसरी और इसमें तीसरी चीज मैं जोड़ देती हूं अभिसार, हम आप या कोई भी न्यूज चैनल, कोई भी अखबार इतना बड़ा ब्लंडर करता, इट वाज अ ब्लंडर, मतलब भयानक था।
हम्म
आपने देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किया, छोटा मोटा अपराध नहीं है अभिसार।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन आप देखिए कितनी मुलायमियत से, मैं तो देख के दंग थी जो एक्शन लिया गया। कहा गया कि भाई ठीक है, आपने गलत किया, आप हमारी माफी छापिए, अगली बार अगर आपने ऐसा किया तब हम पीआईबी से शिकायत करेंगे।
हम्म
मतलब इतनी मुलायमियत, जबरदस्त मुलायमियत है भाई।
हम्म
यहां पर तो कश्मीर वाला जैसा अखबार आप बंद कर देते हैं, यहां पर गांव सवेरा आप बंद कर देते हैं, तमाम ऐसे लोग जो जरा जरा सी ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रहे हैं, जिनका कोई आधार नहीं है, जिनकी कोई रीच नहीं है, लेकिन दैनिक जागरण जो क्लेम करता है कि भारत का सबसे बड़ा अखबार है, सोचिए कितनी जगह गया, कितनी जगह उसके स्क्रीनशॉट्स गए, हम और आप सोच भी नहीं सकते यहां बैठकर।
हम्म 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 हाँ हाँ बिल्कुल।
और आपने देश की सुरक्षा के साथ दो देशों को भिड़ाने का काम किया, सेना को आ, आ, सफाई देनी पड़ी, लेकिन कहीं से कोई चर्चा नहीं होती। अनुराग ठाकुर जी आते नहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए, क्यों नहीं आए अनुराग ठाकुर जी?
हम्म
यहां पर भी देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ हुआ था, कम से कम वो आते, स्पष्ट करते कि नहीं ऐसा कुछ नहीं।
हम्म
मामला सिर्फ पत्रों के आदान प्रदान से निपट गया और अखबार की फव्वारा है,
नहीं, क्योंकि प्रोपेगेंडा तो प्रोपेगेंडा तो भारतीय जनता पार्टी का ही तो आगे बढ़ाया गया है, तो तो सूचना और प्रसारण मंत्री क्यों इस पर जो है अपना मुंह खोलेंगे।
सूट कर रहा था उसको।
चलिए अब हम रुख करते हैं अपने तीसरे मुद्दे का, और तीसरा मुद्दा है करप्शन से जुड़ा हुआ। जैसे कि आप जानते हैं कि इस हफ्ते पिछले दो दिनों में Jharkhand और Chhattisgarh में ED की रेड्स हुई। Chhattisgarh में भूपेश बघेल से जुड़े जो अधिकारी हैं उनसे पूछताछ हो रही है। मगर आप ये भी देख रहे होंगे पिछले एक हफ्ते में CAG की रिपोर्ट्स आई जिन्होंने आयुष्मान योजना, अयोध्या रीडेवलपमेंट, इन तमाम बड़ी बड़ी योजना में अनियमितता की बात की। CVC की रिपोर्ट आती है जो यह दावा करती है कि लगातार तीन साल Amit Shah या ये कहा जाए गृह मंत्रालय के खिलाफ हजारों की तादाद में शिकायतें हैं, मगर दिलचस्प बात यह उन शिकायतों का निपटारा मुश्किल से पचास फीसदी हुआ है। गृह मंत्रालय की बात करें तो भ्रष्टाचार को लेकर जिस तरह से भाजपा सरकार घिर रही है, ऐसे में प्रधानमंत्री का वो नारा तो बेमानी हो गया ना कि ना खाऊँगा ना खाने दूँगा। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएँगी भाषा।
अभिसार, इसमें एक बात साफ है कि असल में 2014 के बाद से भ्रष्टाचार का चश्मा पॉलिटिकल हो गया है, यानी राजनीतिक विरोधियों के यहाँ भ्रष्टाचार दिखता है, सुरक्षा एजेंसियाँ पहुँचती हैं, जाँच एजेंसियाँ पहुँचती हैं, लेकिन बाकी तमाम जगह, चाहे वो CAG की रिपोर्ट हो चाहे CVC की रिपोर्ट हो, उन पर ना चर्चा होता है और ना उन पर कोई कार्रवाई होती है। यानी एक तरफ का भ्रष्टाचार टिक है और एक तरफ निशाना है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि ना खाऊँगा ना खाने दूँगा एक बेमानी नारा है। प्रधानमंत्री जब ये कहते हैं कि मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी हूँ, क्षमा कीजिएगा, आप गारंटी हैं उन लोगों को संरक्षण देने का जो भाजपा से करीब हैं। और एक और नारा आपका जो है वो बिखरता है जिसमें आपने ये कहा था कि मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस, इसके बिल्कुल उलट है। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएँगे Urmilesh.
ठीक है, मैं समझता हूँ कि आज़ादी के बाद जो एजेंसियाँ हैं उनका इतना भारी दुरुपयोग कि एक उनका काम ही केवल ये तय कर दिया जाए कि वो अपोजिशन को टारगेट करती रहेंगी या जो उनकी आलोचना करेगा उसको टारगेट करती रहेंगी, ऐसा कभी नहीं देखा गया। Congress रिजीम में भी हमने देखा कि दुरुपयोग होता था, लेकिन कम से कम अपने यानी Congress के अंदर भी बहुत सारे लोग होते थे, उन पर भी कई बार ये एजेंसियाँ अपना अपना छापा छापा डालती थीं या कार्रवाई करती थीं। मौजूदा दौर में एजेंसियों का काम सिर्फ अपोजिशन तक सीमित रह गया है।
भाषा, आप जानते हैं जो CVC ने खासतौर खासतौर से मंत्रालयों के अंदर भ्रष्टाचार को लेकर अपनी रिपोर्ट जारी की है, उसमें उन्होंने कहा कि भाई कितनी शिकायतों का निपटारा हुआ, रेलवे हो, बैंक सेक्टर हो और गृह मंत्रालय, ये टॉप तीन मंत्रालय हैं, तो रेलवे और बैंक्स में तो पिचानवे फीसदी शिकायतों का निपटारा हो गया, मगर हमारे शाह साहब का ऐसा जलवा है कि मुश्किल से पचास फीसदी का निपटारा हुआ है।
और लगातार तीन साल से गृह मंत्रालय नंबर वन पर है।
नंबर वन पर है।
मगर मोदी जी के सबसे काबिल मंत्री पर कौन सवाल उठाने की हिमाकत करेगा?
और देखिए उनकी पकड़ कितनी मज़बूत है, इससे ये भी पता चलता है कि उनकी पकड़ इतनी मज़बूत है कि ना सवाल उठा सकते हैं, ना आप ये कह सकते हैं कि जो भ्रष्टाचार हुआ है, हम्म। कितने अखबारों ने इसको लीड बनाया, आप ये बताइए, कितने टीवी चैनल में इस पर डिस्कशन हुआ, कहीं पर।
ना CAG ना CVC रिपोर्ट्स। आपको याद है भाषा, आपको याद है पहले जब CAG CVC रिपोर्ट्स आती थी 2014 से पहले प्राइम टाइम डिबेट्स होते थे।
अरे सरकारें गिर गई, हिल गई सरकारें, टू जी स्पेक्ट्रम पर आ, सारा हंगामा रहा।
हाँ। हम्म।
यही दिक्कत है अवधारणा की। आज की तारीख में हम और आप और कुछ लोग अगर बाहर निकल के आम आदमी से पूछें कि CVC रिपोर्ट ने गृह मंत्रालय को निशाने पर लिया है, कहा है कि इतनी शिकायतें हैं, मैं सौ फ़ीसदी कहती हूँ पचानवे फ़ीसदी लोगों को पता भी नहीं होगा।
नहीं नहीं, निन्यानवे, निन्यानवे दशमलव नौ नौ नौ।
निन्यानवे, हाँ निन्यानवे कह दीजिए, क्योंकि मैं यहाँ आते समय लोगों से पूछ रही थी कि आपको पता है कि CVC की आई है, Amit Shah जी के, ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा हो ही नहीं सकता।
हम्म
यानी ना खबर है, ना खबर है, ना खबर होगी।
हम्म हम्म
लोगों तक पता ही नहीं चलेगा कि मोदी जी का अपना ये CAG हो, CVC हो, उसकी रिपोर्ट नीचे जाएगी नहीं और भ्रष्टाचार सिर्फ़ और सिर्फ़ विपक्ष के लिए रहेगा।
हम्म। नहीं, ये अपने आप में Urmilesh जी, ठीक है Urmilesh जी, ये देखिए अपने आप में काफी बड़ी बात है कि CAG की रिपोर्ट जिक्र किसका करती है? अयोध्या रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट का जिक्र करती है, आयुष्मान योजना का, जिसमें मृत व्यक्तियों की जो है उस पर पैसे वसूले जा रहे हैं। आप सोचिए भ्रष्टाचार का लेवल भी क्या है, इंसान जो मर गया है उस पर पैसे जो हैं वो वसूले जा रहे हैं, उस पर खर्चा दिखाया जा रहा है, करोड़ों में, करोड़ों में खर्चा दिखाया जा रहा है, और मीडिया में और कहीं पर इसकी हल्की सी सुगबुगाहट नहीं।
करोड़ों।
आपको मैं बताऊँ कि ये जो रिपोर्ट आई है इसके पहले भी अयोध्या के कंस्ट्रक्शन के मामले में मीडिया में रिपोर्ट्स आई थी। मीडिया का मतलब आमतौर पे जो सोशल मीडिया है, जो वेबसाइट्स हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, और उन पर कुछ एक चैनलों ने यूट्यूब के चर्चा भी कराई थी।
हम्म हाँ, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, हाँ।
लेकिन क्या मजाल कि उसको टीवी पर हम टेकअप करें या मेन स्ट्रीम मीडिया के बड़े जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो उस पर चर्चा करें, क्योंकि उसमें ऐसे लोगों का नाम था जो आ, मंदिर निर्माण के सब सर्वे सर्वा हैं, लेकिन उसको बिल्कुल हशअप कर दिया गया।
हम्म
ऐसा नहीं है कि पहली बार ये हुआ है। दूसरी बात कि देखिए स्पेक्ट्रम का जो मामला था जिस पर सरकार गिरी, कॉमनवेल्थ और स्पेक्ट्रम दो ही का मामला ऐसा था।
हम्म
स्पेक्ट्रम का मामला जितने साइंटिफिक ढंग से चीज़ों को देखने के आदि लोग माने जाते हैं, अभ्यस्त माने जाते हैं, एक्सपर्ट माने जाते हैं, वे सारे लोग अब कह रहे, कहते हैं कि विनोद राय का जो पूरा का पूरा रिपोर्ट था वो परसेप्शन का मामला था।
हम्म बिल्कुल।
परसेप्शन अभी
इनफैक्ट आपको याद है वो ड्राफ्ट लीक कर दिया करते थे पत्रकारों
एग्जैक्टली
जी जी,
को,
हाँ।
सारे पत्रकारों को बाहर बुलाया जाता था।
मतलब ऐसा नहीं कि CAG रिपोर्ट संसद में रखी गई उसके बाद वो ड्राफ्ट्स लीक कर देते थे।
तो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर परसेप्शन का वो मामला था तो अभी एक माननीय मंत्री कह रहे थे एक चैनल पर मैंने सुना कि ये जो आ, हाईवे पर जो खर्चा हुआ है पर किलोमीटर वो भी एक परसेप्शन का मामला है।
<laughs>
ये अभी परसेप्शन का मामला इसको बताया गया।
मतलब ये आप आप ज़िक्र कर रहे हैं द्वारका एक्सप्रेसवे जहाँ 18 करोड़ में एक किलोमीटर बनना था और बना दो दो सौ पचास करोड़ में एक किलोमीटर।
जी हाँ जी हाँ तो जी हाँ जी हाँ जी हाँ तो अब ये जो परसेप्शन का मामला है एक परसेप्शन का मामला सही है दूसरे परसेप्शन का मामला गलत है। और तीसरी बात एक और मैं कहूँगा कि स्टेट से लेकर के सेंटर तक
हम्म।
मेरे पास कोई वो आई मीन अलग से रिपोर्ट नहीं है लेकिन स्टेट से लेकर सेंटर तक आप रीजनल अखबारों में पढ़िए रीजनल अखबार अभी भी खबरें छापते हैं।
हम्म। हाँ। हाँ।
ये अलग बात है कि उनका मुँह बंद कर दिया जाता है।
हाँ।
वो अंतिम साँसें गिन रहे हैं।
हाँ।
ज़्यादातर रीजनल अखबार अंतिम साँसें गिन रहे हैं क्योंकि उनका रेवेन्यू मॉडल चरमरा गया है।
हम्म। हम्म।
लेकिन वो स्टेट्स जो खासकर BJP रूल्ड स्टेट्स हैं अनेक खबरें छप रही हैं। कोई उनको पूछने वाला नहीं है। नेशनल लेवल पर कहीं कुछ नहीं आता।
हम्म।
आता है तो किसके भ्रष्टाचार का मामला आता है?
हम्म।
किसी इंजीनियर का किसी ठेकेदार का किसी डॉक्टर का किसी विपक्ष के नेता का किसी पंचायत वाले का लाइक that तो
हम्म।
अरे मैं तो कह रही हूँ कि आयुष्मान जो था
ये कहानी है।
हम्म।
आयुष्मान पर जो CAG रिपोर्ट है और खासतौर से मध्य प्रदेश के बारे में जो है क्योंकि सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार CAG के हिसाब से वहाँ हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस पे तो सीरीज़ होनी चाहिए थी।
हम्म।
इस पे तो पता चलना चाहिए था क्योंकि बहुत आसान भी है।
नहीं कैसे होगी भाई? मध्य प्रदेश में साल के अंत में चुनाव है, वो थोड़ा ना होगा, उसका तो इजाजत ही नहीं है मीडिया को।
हाँ। नहीं नहीं लेकिन आप देखिए ना नहीं हम हम सब लोग जो मीडिया में रहे हैं
चुनाव तो Chhattisgarh में भी है।
हाँ।
रिपोर्ट करते रहे।
चुनाव Chhattisgarh में है और Chhattisgarh में दो महीने ढाई महीने चुनाव है और छापेमारी पर छापेमारी चले जा
हाँ। बिल्कुल।
हाँ क्योंकि देखिए CAG वाला तो आप एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करने का पूरा मसाला है कि कैसे हुआ किसने किया आ, लेकिन सवाल है कि मीडिया तो फिर मीडिया है और मोदी जी की तो वाह वाह है ही।
रही है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया भाषा और Urmilesh आपका। India ki Baat में बस इतना ही। अभिसार को दीजिए इजाजत, इस शो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए। नमस्कार।